नमस्ते। तो आज हम आपकी फेवरेट वाली रीडिंग करने वाले हैं कि ईश्वर का क्या संदेश है आपके लिए, ईश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं, क्या अभी आपको सुनना ज़रूरी है, ठीक है। तो यस नो तो देखेंगे ही देखेंगे, लेकिन बहुत सारी गाइडेंस देखेंगे। आपको कोई भी स्किप नहीं करना है, अगर स्किप कर जाओगे तो फिर आप गाइडेंस भी मिस कर सकते हो। तो अगर आप मिस कर जाओगे तो फिर कुछ बातें आपको समझ में नहीं आएगी। तो हो सके तो पूरी वीडियो देखिएगा, क्योंकि बहुत लंबी तो मैं नहीं बनाती, ठीक है। तो यस नो हम आखिरी में देखेंगे। पहले देखते हैं क्या कुछ गाइडेंस है आपके लिए, ईश्वर आपको क्या बताना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ईश्वर क्या कहना चाहते हैं आपको इस वक्त, मेरे व्यूवर्स को क्या सुनना ज़रूरी है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कार्ड, वाओ, सरेंडर करने के लिए कहा जा रहा है आपको। नंबर फोर्टीन, ये आपकी बर्थ डेट हो सकती है, यहाँ पर कुछ लोगों की वन या फोर भी बर्थ डेट हो सकती है, ठीक है। आपने जो कुछ भी उम्मीदें रखी हैं, भगवान आपसे कहते हैं कि आप सरेंडर कर दीजिएगा। यहाँ पर दो कार्ड उछल कर आए हैं, नंबर थर्टी और नंबर ट्वेंटी नाइन, ठीक है। और एक कार्ड निकालेंगे और ईश्वर क्या संदेश देना चाहते हैं, और नंबर फोर्टी नाइन का कार्ड है। तो ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहला कार्ड ही आपके लिए सरेंडर करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। ईश्वर क्या कहते हैं कि आप उम्मीद मत रखिएगा, आप सिर्फ कर्म करते रहेगा, उसका फल देना ईश्वर का काम है। जो कुछ भी आप आज मेहनत कर रहे हो उसका फल आपको मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। अगर आप उम्मीद करोगे कि अभी के अभी चाहिए मुझे सब कुछ, तो ऐसे तो नहीं होगा, ठीक है। बहुत फास्ट, एक रात में महल नहीं बांधे जाते या एक रात में कुछ भी नहीं होता, उसके लिए थोड़ा वक्त चाहिए, डिवाइन टाइम का इंतज़ार आपको करना पड़ेगा। तो जो कुछ भी आप आज उम्मीद आस लगा बैठे हो उसको सब कुछ, जो कुछ भी आपकी उम्मीद है सब कुछ भगवान के ऊपर छोड़ दो कि भगवान ये मुझे चाहिए और ये मुझे मिलना चाहिए, बस मैं ये आपके ऊपर सौंप दे रही हूँ या सौंप दे रहा हूँ, ठीक है। तो जब आप उम्मीद छोड़ दोगे और भगवान के ऊपर सब कुछ छोड़ दोगे कि अब भगवान आप ही देख लो सब कुछ क्या करना है, तो वो काम आपके अपने आप बनते जाएंगे, ठीक है। ये सबसे खूबसूरत बात यहाँ पर पहले आई है। और यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपने अपनी पॉजिटिव एनर्जी को जैसे कि ब्लॉक करके रखा है, हर चीज़ में आप नेगेटिव सोच रहे हो, हर चीज़ में, कौन है यहाँ पर ऐसा कि हर बात में आप नेगेटिव ही सोच रहे हो? पॉजिटिव सोचकर तो देखो ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है गाइस। आप सिर्फ नेगेटिव क्यों सोच रहे हो? आपको ऐसा क्यों लगता है कि कुछ ठीक होगा ही नहीं? सब कुछ ठीक होगा। आपके लिए ये भी गाइडेंस दी जा रही है यहाँ पर कि आपको ऐसे गोल डिसाइड करने हैं कि जो आपसे हो सकता है, ठीक है। ऐसे कोई गोल डिसाइड नहीं करने कि जो सपनों में भी पूरे नहीं हो सकते हैं। तो रियलिटी में जीने की आवश्यकता है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि जो बहुत बड़े बड़े सपने देख रहे हैं, ऐसे बड़े बड़े सपने कि जो अब हर सपना पूरा तो होता है, लेकिन जिस टाइम में आपको वो सपना पूरा करना है तो आपको रियलिटी में जो पूरा हो सकता है ऐसे गोल डिसाइड करने हैं और फिर उसके ऊपर अपने आप को झोंक देना है काम करने के लिए, ठीक है। जो सपने कभी पूरे नहीं होंगे तो फिर ऐसे भी सपने पूरे होंगे अगर आप छोटे छोटे गोल डिसाइड करके उसके ऊपर काम करते हो। ऐसा गोल डिसाइड करके उसके ऊपर फोकस नहीं करोगे तो फिर काम कैसे बनेंगे, ये भी आपसे ईश्वर कहना चाहते हैं। और कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि कुछ गलत हैबिट्स हैं। अब हर किसी के लिए वो बात अलग-अलग हो सकती है, ठीक है। तो आपको उस हैबिट से बाहर निकलने की आवश्यकता है। अब अगर आप एक लड़का हो तो कुछ स्मोकिंग, ड्रिंकिंग ऐसा हो सकता है, या अगर आप एक लड़की हो तो हो सकता है चाय की आदत, कोई भी हैबिट ऐसी जो हमारी सेहत के लिए ठीक नहीं है, सोशल मीडिया का ज़्यादा यूज़ करना, ऐसे कोई हैबिट हो सकती है। ईश्वर कहते हैं कि आपको उस हैबिट के ऊपर काम करना पड़ेगा, उससे बाहर निकलना ज़रूरी है। अपने आप को उन चीज़ों से आपको रिलीज़ करना है जो आपके भविष्य के लिए, जो आपकी सेहत के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है, ठीक है। तो ये ईश्वर कहना चाहते हैं। और देखते हैं क्या कुछ कहना चाहते हैं ईश्वर। यहाँ पर किसी की बर्थ डेट हो सकती है ट्वेंटी नाइन, किसी की हो सकती है थर्टी, किसी की हो सकती है फोर्टीन, किसी की फोर नाइन, ऐसी बर्थ डेट हो सकती है गाइस। और देखते हैं ईश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं। ओके, सबसे पहले यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आप रोना रो रहे हो कि आपको फ्रीडम नहीं मिलता है, इसलिए आप कुछ कर नहीं पाते हो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप कोशिश करोगे तो आपको फ्रीडम भी मिलेगा। अगर आप कोशिश करोगे तो वो सब कुछ आप पा सकते हो जो आप अपनी लाइफ में पाना चाहते हो। अपने पंख को पसारने की आवश्यकता है, आपको उड़ान भरने की आवश्यकता है। जो आप डर रहे हो, आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल रहे हो, जो कि निकलना बहुत ज़रूरी है। नंबर दो यहाँ पर है, आप इमोशंस में बहते जा रहे हो। मे बी कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी कि अपने इमोशंस में बहकर गलत डिसीजन ले रहे हो और ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। स्प्रेड योर विंग्स, अपने पंख पसारो और उड़ान भरो, फिर देखो कितना खूबसूरत जहान है और देखो फिर कितनी आपको सक्सेस, जो कुछ भी आप चाहते हो वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। ओ माय गॉड, यहाँ पर हेल्पलेस एंड होपलेस है गाइज। देखो गाइज, आपको क्या लगता है कि आपका कोई साथ नहीं दे रहा है, भले भले आपका कोई साथ ना दे रहा हो, भले आपके रिश्तेदार, आपके फ्रेंड्स आपका सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, आपके फैमिली आपका सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन ईश्वर तो आपके साथ है ना।
ईश्वर कहते हैं कि भले ही तेरे साथ कोई ना हो, लेकिन मैं तो हूँ, मैं तुझे वो शक्ति दूंगा, मैं तुझे वो सब कुछ दूंगा जो तुझे पाना है। तू मेहनत तो कर, तू आगे तो बढ़। तू ऐसे नर्वस होकर, नाराज़ होकर एक जगह पर बैठे रहेगा तो तुझे कैसे सक्सेस मिलेगा? तू जो कुछ भी अपने लाइफ में पाना चाहता है उसके लिए तू मेहनत तो कर। मैं सिर्फ तुझे राह दिखा सकता हूँ, काम तो तुझे खुद ही करना है, आगे तो तुझे खुद ही बढ़ना है। तो भगवान ईश्वर आपको राह दिखा रहे हैं, लेकिन आप हो कि अपने ही नेगेटिव सोच में गुम हो। आपको लगता है अरे यार कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है, या तो फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है, या तो जो दोस्तों से या रिश्तेदारों से या मम्मी पापा से जो आपको सपोर्ट चाहिए वो नहीं मिल रहा है। ऐसा रोना रो रहे हैं कुछ लोग यहाँ पर, लेकिन खुद होकर आगे नहीं बढ़ रहे हैं। ठीक है, आपको मूव ऑन करने के लिए कहा जा रहा है, आपको लाइफ में आगे बढ़ने के लिए कहा जा रहा है, आपको स्टक रहने के लिए नहीं कहा जा रहा है। और अपने कर्मों पर ज़्यादा ध्यान दो। हो सकता है कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपका कुछ पास्ट लाइफ कर्मा हो सकता है जो आप रिलीज़ कर रहे थे, तो अगर आपको उससे रिलीज़ खुद को करना है तो और ज़्यादा आपको कर्म करने होंगे जिनको ज़रूरत है। ठीक है, भूखे को खाना खिलाने की ज़रूरत है, प्यासे को पानी पिलाने की ज़रूरत है। आप अपने कर्मों को इंक्रीज़ कीजिएगा, गुड कर्मा को, ठीक है, उसका रिजल्ट आपको मिलेगा। और अपने आप को क्लैरिटी लेकर आओ यार। यहाँ पर बहुत लोग ऐसे ही हैं कि कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन है, कोई सोल्यूशन नहीं है आपके पास। खुद को जो कुछ भी आप करना चाहते हो पहले तो सोचो कि क्या सच में आपको वो करना है। दूसरी बात, बार बार यह देखो यहाँ पर भी बटरफ्लाई है, यहाँ पर कुछ लोग ऐसी है कि आपको ऐसा लगता है कि फ्रीडम ही नहीं है, आपको फ्रीडम ही नहीं मिल रहा है। फ्रीडम मिलेगा गाइस, आप कोशिश तो करो, ठीक है। और देखते हैं क्या कुछ आता है। जॉय एंड स्टेबिलिटी भगवान आपकी ज़िंदगी में लेकर आने वाले हैं, लेकिन आपको खुद ही लीड करना होगा, आपको खुद ही आगे बढ़ना होगा। ऐसे तो नहीं होगा, घर बैठे कुछ नहीं होने वाला। जो कुछ भी आपको काम करना है ना, उसके लिए आपको एफर्ट डालने होंगे, उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और खुद की ज़िंदगी की डोर, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी कि खुद की ज़िंदगी की डोर दूसरों के हाथों में देकर बैठे हो, दूसरे लोग आपको लीड कर रहे हैं कि आपको क्या करना है ज़िंदगी में। आप खुद लीड कब करोगे अपनी ज़िंदगी में, आपको क्या करना है आप खुद डिसाइड करो। दूसरे कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि आपको क्या करना है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपको हो सकता है कि कुछ धोखा मिला है। देखो वापस दो नंबर है, इमोशंस में बहकर ज़िंदगी में कुछ गलत डिसीजन यहाँ पर कुछ लोगों ने लिए हैं। और ईश्वर आपसे कहते हैं कि अभी भी अभी भी अगर आप दूसरों के हाथों की कठपुतली बनकर जियोगे तो फिर अपने लिए अपने मन जैसा कब जियोगे। यही सही वक्त है उस एनर्जी से बाहर निकलने का, यही सही वक्त है निगेटिव लोगों से, निगेटिव एनर्जी से बाहर निकलने का। निगेटिव लोगों के साथ आपको रहना ही नहीं है। जहाँ पर जाकर आपको निगेटिव एनर्जी मिलती है, जहाँ पर अगर आप कुछ बात करते हो कि मुझे ये करना है वो करना है, और सामने वाला अगर आपको कहता है कि यार तू कर नहीं सकता, ऐसे लोगों के साथ ना रहना है और ना उनके कोई डिसीजन आपको माननी है। जॉय एंड स्टेबिलिटी बता रहा है कि ईश्वर आपको सब कुछ देने वाले हैं। जो कुछ भी आप चाहते हो आपको मिलकर रहेगा गाइस, आप परेशान मत होइएगा।
ओके, और देखते हैं ईश्वर आपको क्या कहना चाहते हैं। यहाँ पर बर्थ डेट बताती थी, यहाँ पर number three, number four, number one, number eight, number two, ये किसी के बर्थ डेट हो सकते हैं। नंबर फाइव, ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि लोग आपके पीठ पीछे आपको धोखा दे रहे हैं। आप ऐसे कुछ लोगों के साथ रह रहे हो जो आपके सामने तो आपके वेल विशर बताते हैं, वो आपको बहुत कुछ अच्छा फील करवाते हैं कि जैसे कि उनके जैसा कोई दोस्त हो नहीं सकता आपका, ऐसा कुछ फील करवाते हैं आपको, और आपके साथ माइंड गेम खेलते हैं, बड़ी चालाकी से आपको हराने की कोशिश करते हैं और आपको पता भी नहीं चलता कि वो लोग आपके साथ कुछ गलत कर रहे हैं। ठीक है, आपको चॉइस है कि आपको किसके साथ रहना है, किसके साथ नहीं रहना है। आपको चॉइस है कि आपको ज़िंदगी में क्या करना है, नहीं करना है। ये ऐसे लोगों के साथ तो आपको बिल्कुल भी नहीं रहना है कि जो आपके ही पीठ पीछे आपके ही साथ धोखा करें। कुछ लोग यहाँ पर ईगोस्टिक हैं, हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी। कुछ लोग यहाँ पर ईगोस्टिक है और आपको अपने ईगो से बाहर निकालने के लिए भगवान कह रहे हैं, खुद को उस फॉल्स ईगो में नहीं रखना है आपको, और सरेंडर कर देना है यूनिवर्स को, भगवान को। ठीक है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनी राशि हो सकती है यहाँ पर कुछ लोग की। और क्या है, टेन ऑफ पेंटाकल्स। देखो गाइस, आपके ज़िंदगी में फाइनेंशियल प्रॉब्लम अगर है तो ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि ये सारे प्रॉब्लम बहुत जल्द ख़त्म होने वाले हैं। ये फाइनेंशियल सिक्योरिटी आपको मिलेगी। आपके पार्टनर के साथ आपकी नहीं बन रही है तो ये भी यहाँ पर होते हुए दिखाई दे रहा है। आपके जो पार्टनर के साथ अगर झगड़े हो रहे थे, अगर कुछ मनमुटाव चल रहे थे, वो ख़त्म होने जा रहे हैं। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि आप बेबी चाहते हो, ठीक है, शादी हो गई लेकिन वो खुशखबरी अब तक नहीं मिल रही है। ईश्वर आपसे कहते हैं कि ये खुशखबरी भी आपको बहुत जल्द मिलेगी। relationship को लेकर प्रॉब्लम हो, फाइनेंस को लेकर प्रॉब्लम हो, ये यहाँ पर सॉल्व होते हुए दिखाई दे रहा है। टेन ऑफ पेंटाकल्स, कुछ लोग यहाँ पर अगर बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप उसमें सक्सेसफुल बनोगे। ईश्वर कहते हैं आप कोशिश करो और वो आपको सफलता देंगे। टेन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी ये भी बता रही है कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम जो भी आपके लाइफ में है अब वो सारे खत्म होने वाले हैं। ठीक है, शादी के लिए अगर कोई किसी का सवाल है तो शादी हो जाएगी आपकी। ठीक है, और देखते हैं, रिलीज करना है जो कुछ भी निगेटिविटी है, पहले भी ये एनर्जी आई है कि निगेटिव एनर्जी को रिलीज करना है आपको। ओके, तो जो कुछ भी आपके ज़िंदगी में अब तक बुरा होता आ रहा था उसका एंड होने जा रहा है। ईश्वर आपसे कहते हैं कि अब वो आपकी ज़िंदगी में बहुत ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आने वाले हैं। ऐसे सिचुएशन को रिलीज़ कर देना है निगेटिव, ऐसे लोगों को रिलीज़ करना है अपनी ज़िंदगी से निगेटिव, और आपके अंदर स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन अब आने जा रहा है। आपको एक स्पिरिचुअल गाइडेंस मिलेगी और उसके ऊपर अगर आप काम करते हो तो सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, और देखते हैं, सेवन ऑफ कप्स, यहाँ पर बहुत लोग ऐसे हैं कि आपके पास एक से ज़्यादा ऑप्शन है और आप चॉइस नहीं कर पा रहे हो, आप सिलेक्ट नहीं कर पा रहे हो, तो ये तो ज़रूरी है ना। हम्म, ये जो आपके दिमाग में क्लैरिटी नहीं है, तो ये ज़रूरी है सबसे पहले कि आपको, मे बी कुछ लोग यहाँ पर किसी चीज़ का एडिक्शन बन चुका है और आप नहीं समझ पा रहे हो कि आपको उस चीज़ से कैसे बाहर निकलना है। तो जो भी एडिक्शन है, भगवान कहते हैं कि आपको ये सबसे पहले तो यही करना है कि जो एडिक्शन है उसमें से बाहर निकलना है, खुद को बाहर निकालना है। दूसरी बात, आपको डिसीजन लेना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप डिसीजन नहीं लोगे, सिर्फ ऑप्शन के बारे में सोचते रहोगे, तो जो आपके लिए बेस्ट है, मेडिटेशन स्टार्ट करो। जैसे जैसे आप मेडिटेशन स्टार्ट करोगे, लैक ऑफ क्लैरिटी ये जो भी है हट जाएगी। आप जब मेडिटेशन करोगे तो एंजल्स भगवान आपको वो सही डिसीजन लेने में ज़रूर मदद करेंगे। तो सबसे पहले तो ये जो दिमाग में इतना कन्फ्यूजन चल रहा है इसको हटाओ, ठीक है। और क्या है, नंबर सेवन आपके लिए कुछ खास हो सकता है। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी राशि हो सकती है। और गुस्सा, इतना गुस्सा क्यों आता है आपको? बहुत गुस्सा आता है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि छोटी-छोटी बातों पर भी इतने चिढ़ जाते हो कि क्या बताओ। तो सबसे पहले अपने गुस्से को शांत करना है। आपको कुछ बातों के लिए, कुछ रिश्तों के लिए इमोशनल होना भी बहुत ज़रूरी है। ऐसे कोई रिश्ते जिसके लिए इमोशनल होना और उनसे बात करना प्यार से बहुत ज़रूरी है। मैं भी यहाँ पर कुछ लोग हैं कि अपने जो आपके अपने करीबी है, आप उनके साथ भी प्यार से बात नहीं कर रहे हो। जिन चीज़ों पर आपको ध्यान देना है उन चीज़ों पर आप फोकस नहीं कर रहे हो, और जिन चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है ऐसे निगेटिव बातों के ऊपर आप फोकस कर रहे हो। ये सबसे पहले आपको नहीं करना है। ओके, राशि है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। और क्या है, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन का पता नहीं। नंबर दो, वापस इमोशंस आपके ऊपर हावी हो रही हैं। यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं कि इमोशंस में बहकर आपने पास्ट में गलत डिसीजन लिए हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं कि बहुत आपको प्रैक्टिकल ही बनना है और इमोशनली सोचना ही नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं, बैलेंस करना है। इमोशंस भी चाहिए आपके अंदर और आपको प्रैक्टिकल होना भी उतना ही ज़रूरी है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आप फंस गए हो बीच में कि आपको जॉब करना है, बिजनेस करना है। कुछ लोगों के पास दो दो ऑप्शन हो सकते हैं शादी के लिए, प्यार करते हो तो दो दो ऑप्शन हो सकते हैं और आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हो। तो ये डिसीजन लेना ही सबसे बड़ी आपकी अब जिम्मेदारी है कि डिसीजन लो और फिर उसके ऊपर काम करो। जब तक आप डिसीजन नहीं ले पाओगे तो आप उसके ऊपर काम कैसे करोगे? और डिसीजन लेने के लिए क्या करना है, मेडिटेशन करना है। जितना ज़्यादा आप मेडिटेशन कर पाओगे उतना ही आपको क्लैरिटी मिलेगी। हेल्पफुल पीपल, आपके लाइफ में कुछ लोग ऐसे आएंगे कि जो आपको हेल्प करेंगे। वो आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, चाहे कोई नए लोग हो सकते हैं। आपको एंजल की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से, भगवान की तरफ से साइन मिल रहे हैं और आप उन साइन को अनदेखा कर रहे हो। आपका कोई भी सवाल है उसका आंसर यहाँ पर यस आ चुका है गाइस। Beautiful beautiful yes.
नो नीड टू वरी, चिंता करने की आपको बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। जो भी प्रॉब्लम है सारे सॉल्व होने वाले हैं। और क्या है, और क्या गाइडेंस है? पीड़ा से गुजर कर ही महानतम आत्माएं अधिक उन्नत होती हैं। तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि आपके ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दुख है, अभी इस वक्त आप दुख से पीड़ित हो, और भगवान साईं बाबा आपसे कहते हैं कि जो लोग पीड़ा से गुजरते हैं वही महानतम आत्माएं होती हैं, उन्नत होते हैं वो, उनकी प्रगति होती है, विकास होता है। प्रकाश बनिए, औरों के जीवन की आशा बनिए एवं भरोसा बनिए। जो लोग आपके ऊपर विश्वास करते हैं उनका विश्वास कभी मत तोड़िएगा। और ऐसे लोगों के जीवन का प्रकाश बनना है जिनको कभी उम्मीद भी नहीं थी कि आप उनकी कोई हेल्प कर सकते हो। ऐसे निराधार लोग जिनको ज़रूरत है आपकी हेल्प की, ऐसे लोगों की अगर आप हेल्प करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा उसका रिजल्ट मिलेगा। तीन मंत्र आपको हमेशा याद रखने हैं। अच्छी सोच रखिए, अच्छे शब्दों का उपयोग कीजिए और अच्छे कार्य कीजिए। आज नहीं तो कल ये सब आपके जीवन में लौट आएंगे। बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुके हैं। जो भी आपका सवाल है उसको दोहराना है अपने मन में और भगवान से प्रे करना है। देखते हैं आपके सवाल का जवाब, यस और नो। मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके सवाल का जवाब क्या है, यस है या नो है? प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके सवाल का जवाब क्या है, यस और नो है? क्या है उनके सवाल का जवाब? क्या है मेरे व्यूअर्स के सवाल का जवाब? Please universe guide me. Okay, तो आप देख रहे हो यहाँ पर सवाल का जवाब आपके सामने है। यहाँ पर आ चुका है यस, ठीक है। और देखो गाइस आंसर, और एंजल ने भी आपको क्या बताया है, आपका जो भी सवाल उसका आंसर है यस। एंजल ने भी यस बोल दिया और हमने पेंडुलम से पूछा तो पेंडुलम से भी यस आ चुका है, ठीक है। तो यही था आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।